Hello friends, I am doctor Ashish Bansal, welcome back to our channel. अब मैं इस वीडियो के अंदर आपको जो हमने फैक्ट्स दिखाए हैं, रिसेंट जो लेटेस्ट फैक्ट्स हैं on the best technology iDesign Refractive Studio 2.0, उसके हम फैक्ट नंबर 2 को वेरीफाई करेंगे, जिसके अंदर ये बताया मैंने कि जो हमारी जो American Society of Cataract Refractive Surgery की जो कॉन्फ्रेंस होती है, जिसको हम ASCRS बोलते हैं, जो कि अभी रिसेंटली मई 2023 में सैन डिएगो USA में हुई थी, वहाँ पे iDesign 2.0 के ऊपर एक डाटा प्रेजेंट किया गया है, लॉन्ग टर्म डाटा। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये ASCRS होता क्या है। देखो दोस्तों कि शुरू से ही वर्ल्ड में जो हमारी जो रिफ्रैक्टिव सर्जरी यानी कि लेसिक लेज़र या कैटरेक्ट के ऊपर जो वर्ल्ड की सबसे बड़ी कॉन्फ्रेंस होती है, इसको मक्का मदीना कॉन्फ्रेंस बोलते हैं, तो पूरे वर्ल्ड से वहाँ पे जो सबसे बड़े बड़े डॉक्टर्स हैं उस कॉन्फ्रेंस को अटेंड करने जाते हैं। और वहाँ पे कोई भी डाटा या कोई भी पेपर ऐसे प्रेजेंट नहीं होता अनलेस अल्टिल वो पेपर ही बहुत ही ज़्यादा यूनिक है, और सबसे बड़ी बात है कि वो it should be बिल्कुल लेटेस्ट एंड आई ओपनर। तो जब कोई डाटा बिल्कुल लेटेस्ट लगता है और न्यू लगता है और नया लगता है, कोई न्यू टेक्नोलॉजी के ऊपर होता है, तभी उसको चांस मिलता है वहाँ पे प्रेजेंट करने का। और ये आप देख सकते हैं कि वहाँ पे अभी रिसेंटली ये जो डाटा प्रेजेंट किया है, ये, ये भी जो है एक ऑप्टिकल एक्सप्रेस जो कि वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट लेसिक प्रोवाइडर है, जिसके मोर देन 100 क्लिनिक्स हैं which are spanning in all over the Europe, और जहाँ पे iDesign Refractive Studio 2.0 use करी जा रही है टेक्नोलॉजी। और उन्होंने ये बताया कि इसके जो रिजल्ट्स हैं वो ट्रूली आउटस्टैंडिंग हैं, अमेजिंग हैं, और this is the best technology, best customized LASIK they have ever used and they are still using it in all of their centers. तो आप उसको वेरीफाई कर सकते हैं, देख सकते हैं दोस्तों। और इवन पहले की भी आपको एक बार ACRS के पहले के भी लिंक में आपको एक बार iDesign Refractive Studio का, जहाँ पे डॉक्टर क्रॉफ ने इसके बारे में जो कि USA Chicago के डॉक्टर हैं, उन्होंने भी बताया है कि ये टेक्नोलॉजी कितनी लेटेस्ट है और एडवांस है, और वो भी ऑप्टिकल एक्सप्रेस को ही लिंक करते हैं, उन्होंने भी ये बार पहले उसका शेयर किया था। तो दोस्तों आओ देखते हैं कि ये हम कैसे देखते हैं।
तो दोस्तों बात करते हैं आप सेकंड फैक्ट की। अगर हम इसकी बात करें, अगर आप गूगल में जाते हैं iDesign 2.0 in ASCRS, क्योंकि ये मैंने अभी रिसेंटली सर्च किया था। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ASCRS होता क्या है। ASCRS का मतलब है कि ये American Society of Cataract and Refractive Surgery. तो ASCRS जो होती है ये अमेरिका की या दुनिया की मैं कहूँ सबसे बड़ी कॉन्फ्रेंस होती है, जो कि एवरी ईयर एंड, uh, मैंने जैसे बताया कि अमेरिका में होती है, और इसके अंदर सबसे लेटेस्ट और सारी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी और लेटेस्ट रिजल्ट्स के बारे में ही बात होती है। कोई भी पुरानी टेक्नोलॉजी या पुराने रिजल्ट्स को यहाँ पे अलाउड ही नहीं होता बताना या प्रेजेंट करना।
तो वहाँ पे अगर बात करें और अब आप देख सकते हैं कि ऑफ्थेल्मोलॉजी टाइम्स का सबसे लेटेस्ट है नाइनटीन्थ जनवरी 2024 के बारे में ये बात करते हैं। अगर आप इस लिंक को क्लिक करते हैं तो इसके अंदर बात की जा सकती है कि ASCRS के अंदर अभी जो 2023 मई में जो इनकी सैन डियागो में कॉन्फ्रेंस हुई थी, वहाँ पे iDesign Refractive Studio के ऊपर इसके लॉन्ग टर्म आउटकम प्रेजेंट किए गए थे idesign 2.0 सॉफ्टवेयर पे। इसमें आप ये डॉक्टर से खुद सुन सकते हैं। ये पार्ट ऑफ द वीडियो मैं प्ले करूंगा।
Hi, I'm uh, Steve Coleman from Coleman Vision in Albuquerque, New Mexico, and I'll be presenting a paper on behalf of Optical Express, the uh, largest uh, laser provider in the world.
तो ये New Mexico,
Um, it is about long-term outcomes with LASIK uh, using the uh, iDesign 2.0 software. Um, I will preface this by saying that it's exceptionally difficult for doctors to get long
तो ये बात कर रहे हैं कि ये जो है ये long term outcomes regarding iDesign 2.0 यानी कि Idesign Refractive Studio। और जो एक और इम्पोर्टेंट बात इन्होंने कही कि ये largest laser provider in the world है ऑप्टिकल एक्सप्रेस, यानी कि इनके जो मोर देन 100 सेंटर्स हैं थ्रू आउट द यूरोप, यूके और इवन ऑस्ट्रेलिया एंड यूएस। और बहुत ही लार्ज नंबर ऑफ पेशेंट यानी कि 640 आइज का डाटा है जो कि 1 ईयर पे तक कलेक्ट किया गया, जो कि बहुत ही रेयर होता है क्योंकि मोस्टली लेज़र के पेशेंट 2 या 3 महीने तक ही फॉरेन में प्रेजेंट करते हैं या फॉलोअप के लिए आते हैं। और इसके अंदर जो सबसे बड़ी बात ये कही गई कि नंबर ऑफ पेशेंट जो हैं एक्चुअली 97% पेशेंट्स ऐसे थे जिनको मोर इम्प्रूव्ड बियॉन्ड ए लाइन, यानी कि अगर वो चश्मे से सिक्स बाय नाइन देख सकते थे तो वो लेज़र के बाद सिक्स बाय सिक्स देख पाए, यानी कि एक लाइन इंप्रूव कर गया। जो सिक्स बाय सिक्स देख सकते थे वो सिक्स बाय फाइव या सिक्स बाय फोर तक पहुंचे, जिसको कि हम सुपरविजन कहते हैं। और इन्होंने ये बात भी बड़ी क्लियरली बताई है कि इट इज़ द प्लेटफॉर्म जो ये करंटली अभी भी यूज़ कर रहे हैं और ये सोचते हैं कि ये platform is currently is the best and the latest, और सभी टेक्नोलॉजी से ये प्लेटफॉर्म आज के डेट में ऊपर है। तो ऐसे ही अगर आप और बात करते हैं तो ये सारे स्टडीज़ हैं आई डिज़ाइन के ऊपर जो कि अभी प्रेजेंट की गई हैं। आप इस डाटा को भी और डिटेल में जा सकते हैं। ऐसी ये आई डिज़ाइन के ऊपर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में भी ये यूएस के ही डॉक्टर हैं, इन्होंने प्रेजेंट किया था जब ये टेक्नोलॉजी लॉन्च हुई थी कि कैसे ये टेक्नोलॉजी यूज़ करी गई। तो ये शिकागो के डॉक्टर हैं।
So this is a presentation on laser vision correction using the iDesign 2.0 system, which is a new topography integrated aberrometer uh, for treating um, hyperopia and myopia. And the uniqueness of our study is I'm on the, just some disclosures, I'm on the International Medical
तो दोस्तों ये भी आप देख सकते हैं, ये 2021 में प्रेजेंट हुआ था जब ये आई डिज़ाइन आया था, क्योंकि कोविड के बाद 19 के बाद 20 में कोविड के बाद इसका जो यूज़ ओवरऑल वर्ल्ड में लो हो गया था। तो तब भी उन्होंने बताया कि कैसे ये टेक्नोलॉजी जो है कितनी high level of patient satisfaction दे रही है और मायोपिया और हाइपर मायोपिया यानी कि प्लस और माइनस दोनों पावर में यूज़ किया जा रहा है आई डिज़ाइन 2.0 और बहुत हाई नंबर्स को ट्रीटमेंट के लिए यूज़ की जा रही है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें कि आई डिज़ाइन, ये आप देख सकते हैं कि it is the first and only topo integrated wavefront guided technology जो कि आज की डेट में वर्ल्ड में है। ये जॉनसन एंड जॉनसन विजन का क्लेम करता है जो। और उसके अलावा भी यहाँ पे बहुत सारा आई डिज़ाइन के ऊपर डाटा है जो आपको नेट पे फ्रीली अवेलेबल है, जो कि American cataract and refractive society में प्रेजेंट किया गया था। अगर जैसे अगर हम इसको खोलते हैं तो वैसे तो ये डॉक्टर बेस्ड स्टडीज़ हैं, बट आप ये देख सकते हैं कि इसके अंदर बहुत ही हाई नंबर पे इवन मायोपिया जो है माइनस इलेवन और एस्टिग्मेटिज्म मतलब cylindrical power up to five dioptres तक ट्रीट करके देखा गया है। इसके अंदर अगर मैं आपको क्रक्स में बताऊं कि इसमें कंपैरिजन किया गया था कि आई डिज़ाइन जो जॉनसन जॉनसन की तीनों टेक्नोलॉजीज का जो सबसे पहले कस्टम व्यू आया, फिर आई डिज़ाइन वन, वन पॉइंट ज़ीरो या वन पॉइंट टू आया और आई डिज़ाइन 2.0। और ब्रीफली अगर हम देखें कि इसके अंदर हर जगह आप देखोगे कि आई डिज़ाइन 2.0 है वो बेटर से बेटर रिजल्ट्स ही प्रोवाइड कर रहा है। और ये डाटा बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर हम दोनों आंखों की बात करें तो आई डिज़ाइन 2.0 में एट 3 मंथ्स ऑलमोस्ट 100% पेशेंट्स हैं जो कि सिक्स बाई सिक्स या उससे ट्वेंटी या ट्वेंटी उससे बेटर विजन उनको मिलती है, जो कि एक बहुत ही बड़ी बात है जो कि कोई भी टेक्नोलॉजी नहीं क्लेम कर सकती। और ऐसी सिंगल अगर एक एक आंख की बात करें तो 96% ऑफ दी आईज हैं जो कि ट्वेंटी बाई ट्वेंटी विजन। अब तो ये सारा डाटा आप देख सकते हैं, आप खुद अपने लेवल पे वेरीफाई कर सकते हैं। और कोई भी आपको अगर आप बात करो लेटेस्ट अगर ASCRS के ऊपर contoura vision या कोई भी अगर आप डाटा, तो आपको कोई भी वहाँ पे ऐसा कोई डाटा नहीं मिलेगा नेट पे। तो जो इटसेल्फ प्रूव करता है कि क्योंकि यूएस के जो सारे डॉक्टर्स हैं वो इस टेक्नोलॉजी को क्यों यूज़ कर रहे हैं, क्यों ये लेटेस्ट है और कैसे ये प्रेजेंट की जा रही है। तो डेफिनेटली दोस्तों ये टेक्नोलॉजी बहुत वाइड स्प्रेड है और बहुत अच्छे से यूज़ करी जा रही है। इसके अलावा भी आपके कुछ डाउट्स हैं तो आप हमें लिख सकते हैं। Thank you.